हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope so सभी सही होंगे। स्वागत है आपका मेरे नए चैनल में, जिसमें आपको नए नए फैक्ट के बारे में जानने के लिए मिलेगा। तो आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर भी ज़रूर करें, ताकि आपको नए नए फैक्ट के बारे में पता चलता रहे। तो मैं आपको आज एक नए रेल रेलवे विभाग का फैक्ट बताने जा रहा हूँ, जो शायद आपको नहीं पता हो। अगर आपको पता है तो आपके दोस्तों को भी शेयर ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो क्या आपको पता है स्लीपर और जनरल कोच में आखिरी विंडो सीट पर अधिक रॉड लगाने का लॉजिक क्या है? तो अगर आपको नहीं पता है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो भारत में हर रोज़ लाखों लोग ट्रेन से सफ़र करते हैं। उन्हें अपनी मंजिल तक पहुंचाने के लिए रेल विभाग लगभग तेरह हज़ार ट्रेनें रोज़ चलाता है। और जो स्लीपर और जनरल डिब्बे होते हैं उनमें सफ़र करने वाले यात्रियों की संख्या बहुत ज़्यादा होती है। तो आपने कभी ना कभी इन दोनों ही श्रेणियों में सफ़र ज़रूर किया होगा। इन कोच में एक बात समान होती है, वो है इनके गेट के पास वाली खिड़की। तो दोस्तों, आपने देखा होगा कि दरवाजे के पास वाली इस खिड़की में बहुत सारे बार यानी सरिया लगे होते हैं, जबकि अन्य खिड़कियों में उसकी तुलना में बहुत कम सरिया लगी होती है और गैप भी अधिक होता है। तो रेलगाड़ी से सफ़र करने वाले लोगों ने ये बात तो ज़रूर नोटिस की होगी। क्या आप जानते हैं ऐसा क्यों होता है? तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। इसके पीछे भी एक तगड़ा लॉजिक है। बिना लॉजिक के रेल विभाग कुछ भी नहीं करता है। दरअसल दरवाजे के पास वाली खिड़कियों में ज़्यादा सरिया इसलिए लगाई जाती है ताकि चोरी की वारदात को रोका जा सके। ये खिड़कियाँ दरवाजे के इतने पास होती है कि चलती ट्रेन से चोर अक्सर इनमें हाथ डालकर यात्रियों का सामान चुरा लेते हैं। ये खिड़कियाँ इतने पास होती है कि इन खिड़कियों तक दरवाजे के पायदान से भी पहुँचा जा सकता है। वहाँ से चोर सामान आसानी से चुरा सकता है। रात के समय जब भी यात्री सो रहे होते हैं, तब कोई ना कोई खिड़की के ज़रिए उनका सामान उठा के ले जा सकता है। तो दोस्तों, ऐसी घटनाओं से बचने के लिए खिड़कियों में ज़्यादा से ज़्यादा सरिया लगाए जाते हैं। अब तो दरवाजे की खिड़कियों में भी अधिक सरिया लगाए जाते हैं ताकि रात को जब रेलगाड़ी रुकती है तो खिड़की से हाथ डालकर दरवाज़ा ना खोला जा सके। तो इसका मतलब यह हुआ कि अधिक सरिया लगाने से लोगों की सेफ्टी ही की जा सकती है। तो रेलगाड़ी की खिड़कियों से जुड़ा ये फैक्ट आपको तो पता चल गया, अब इसे अपने दोस्तों को भी शेयर कर दो। तो दोस्तों, अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें ताकि आपको आने वाले समय में ऐसे फैक्ट देखने को मिलते रहें। तो दोस्तों, मिलते हैं आपको ऐसी और एक नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.